For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Moviez Adda. जब से हमें पता चला है कि Salman Khan के DA-BANG रीलोडेड कॉन्सर्ट का अगला डेस्टिनेशन दुबई है, हम इस मच एंटिसिपेटेड शो का बेसब्री से कर रहे हैं इंतजार। देखते ही देखते वो दिन आ ही गया जब पूरी टीम दुबई के लिए रवाना हो गई और यू ए ई के फैंस को एंटरटेन करने के लिए सभी इतने एक्साइटेड हैं कि एक के बाद एक लगातार सेल्फीज क्लिक करके इन दिनों को यादगार बना रहे हैं। इसके अलावा DA-BANG रीलोडेड Tour दुबई के शुरू होने से पहले टीम मेंबर्स एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा भी बने, जहां Salman Khan ने अपने चुलबुले अंदाज में अपनी टाइग्रेस Katrina Kaif को छेड़ना शुरू कर दिया। अब ये देखते ही कैट खुद को रोक नहीं पाई और सलमान से कहने लगी, Salman please give me that mic back. Kat जिस क्यूट अंदाज में सलमान से माइक वापस मांग रही थी, वो देखकर तो सभी के चेहरे पर मुस्कान आ गई। और अब हम सबको दुबई में होने वाले DA-BANG रीलोडेड Tour की एक्साइटिंग परफॉर्मेंसेस का बेसब्री से इंतजार रहेगा, है ना? Arbaaz Khan का नया चैट शो पिंच कल ही शुरू हुआ और इस शो के ग्लैमर कोशेंट को सबके सामने लाने के लिए करीना कपूर खान बनी थी इस शो की पहली सेलिब्रिटी गेस्ट। इस शो में बी टाउन के सितारे अपने सोशल मीडिया इंटरैक्शंस के बारे में खुलकर बात करते नजर आएंगे। दस एपिसोड के इस चैट शो को यूट्यूब पर स्ट्रीम किया जाएगा। वेल, ये खबर सुनते ही सभी को लगने लगा कि Salman Khan भी इस शो का हिस्सा होंगे, पर नहीं। अरबाज ने ये कन्फेस किया है कि हालांकि सलमान अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए इस शो पर मेहमान बनकर आना चाहते थे, अरबाज इस शो को अपने बल पर हैंडल करना चाहते थे और इसलिए जहां इस सीजन में उनके शो पर करण जौहर, कपिल शर्मा और सोनम कपूर आहूजा जैसे सेलिब्रिटीज नजर आएंगे, वहीं सलमान इस शो के मेहमान नहीं बनेंगे। पर भाईजान बिना कुछ किए तो रह ही नहीं सकते थे और इसलिए उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर अरबाज के शो का पहला एपिसोड शेयर करते हुए लिखा, मेरे मक्की भैया ने कुछ ज्यादा ही फनी कर दिया, प्लस करीना कपूर खान, मतलब टोटल लाफ्टर रायट। देखिए आप भी। वेल, तो अब सलमान के इस प्रमोशंस के अंदाज के बारे में आपका क्या कहना है, हमें जरूर बताएं। Salman Khan और उनकी DA-BANG रीलोडेड टीम आखिर दुबई पहुंच ही गई है और वहां जाकर उन्होंने अपने यू ए ई के फैंस को एंटरटेन करने की पूरी तैयारी कर ली है। Fans DABANG reloaded concert को लेकर काफी एक्साइटेड हैं और इसलिए उनके मन में कई सवाल भी हैं। तो इवेंट से पहले हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूरी टीम ने रिपोर्टर्स के कई सवालों के जवाब भी दिए और यहाँ भी सलमान ने सभी को अपने ह्यूमर से खूब एंटरटेन किया।
और अब हम देख सकते हैं कि किस तरह सलमान sonakshi sinha, Katrina Kaif और कुछ और टीम मेंबर्स के साथ पोज कर रहे हैं। अब सलमान और उनकी DA-BANGG रीलोडेड टीम की इन तस्वीरों को देखकर तो फैंस की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। तो क्या आप भी हमारी तरह सलमान के DA-BANGG रीलोडेड Tour दुबई के लिए एक्साइटेड हैं? हमें जरूर बताएं। Salman Khan का प्रोडक्शन हाउस Salman Khan फिल्म्स के लेटेस्ट प्रोजेक्ट के चलते Salman Khan प्रनूतन बहल और ज़हीर इकबाल को एक अनोखी लव स्टोरी नोटबुक में लॉन्च कर रहे हैं। ये फिल्म इसी महीने रिलीज होने वाली है और इस फिल्म के कई गाने ऑलरेडी अनवेल हो चुके हैं। इस फिल्म के ट्रेलर को भी कमाल का रिस्पांस मिला है। तो अब फिल्म नोटबुक के मेकर्स ने एक और गुगली मारते हुए अपने अगले गाने मैं तारे का टीजर किया है अनवेल। अब इस गाने के टीजर के बारे में जानते ही सभी काफ़ी एक्साइटेड थे क्योंकि इस गाने को खुद Salman Khan ने गाया है। जी हाँ, बी टाउन की कई फिल्मों में Salman Khan ने खुद गाने गाए हैं और उनके सिंगिंग टैलेंट का सभी लोहा मान लेते हैं। और अब मैं तारे सॉन्ग के टीजर को देखकर हमें इस पूरे गाने का बेसब्री से इंतजार रहेगा, है ना?
तारीख है और हम यहाँ पर दुबई में परफॉर्म करने वाले थे, लेकिन यहाँ का आज वेदर थोड़ा सा रफ हो गया है, कुछ हेल स्टॉर्म्स और बारिश गिरी है, उसकी वजह से आज का शो कैंसिल होना पड़ा, जिसका हमें बड़ा अफसोस है। हम बड़े ही तैयारी से आए थे परफॉर्म करने के लिए, हम सब बड़े ही एक्साइटेड थे and the fans as well. तो अफसोस जताते हैं कि ये शो आज नहीं होगा और वैसे ही है हकीकत, यही है सच्चाई, यही है ट्रूथ, और किसी और चीज़ पर आप भरोसा ना करें
But I think don't worry Dubai, हमारी पूरी कोशिश है हम वापस आए, फिर से परफॉर्म करें एंड uh, उतनी ही एक्साइटमेंट के साथ वापस डेफिनेटली आना चाहेंगे।
और आप भी। तारीख है और हम यहाँ पर दुबई में परफॉर्म करने वाले थे, लेकिन यहाँ का आज वेदर थोड़ा सा रफ हो गया है, कुछ हेल स्टॉर्म्स और बारिश गिरी है, उसकी वजह से आज का शो कैंसिल होना पड़ा, जिसका हमें बड़ा अफसोस है। हम बड़े ही तैयारी से आए थे परफॉर्म करने के लिए, हम सब बड़े ही एक्साइटेड थे and the fans as well. तो अफसोस जताते हैं कि ये शो आज नहीं होगा और वैसे ही है हकीकत, यही है सच्चाई, यही है ट्रूथ, और किसी और चीज़ पर आप भरोसा ना करें
But I think don't worry Dubai, हमारी पूरी कोशिश है हम वापस आए, फिर से परफॉर्म करें एंड uh, उतनी ही एक्साइटमेंट के साथ वापस डेफिनेटली आना चाहेंगे।
और आप भी।
एक मैच फिक्सिंग इंसिडेंट के बाद एस श्रीसंत की जिंदगी पूरी तरह से बदल गई और उन पर सुप्रीम कोर्ट ने लाइफ टाइम बैन भी लगा दिया था। इस बुरे दौर में श्रीसंत को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने निडरता से हर मुश्किल का सामना किया और जिंदगी में आगे बढ़ते रहे। उनसे जुड़ी कई अनसुनी सुनी कहानियों की झलक हमने controversial reality show Bigg Boss twelve में देखी, जहां श्रीसंत कंटेस्टेंट थे। शो में उनके एंटरटेनिंग और इमोशनल साइड को देखते हुए उनके कई फैंस भी बने जो चाहते थे कि श्री का लाइफ टाइम बैन हट जाए। और अब इन सब की दुआ रंग लाई और सुप्रीम कोर्ट ने श्रीसंत को क्लीन चिट देते हुए बी सी सी आई से भी इस बैन को रिकंसिडर करने का सुझाव दिया है। ऐसे में हमारे एंटरटेनिंग श्री पाजी हमें क्रिकेट ग्राउंड पर नजर आ सकेंगे। और इस बात पर रिएक्ट करते हुए खुद श्रीसंत ने कहा, अभी तो मैं छत्तीस साल का ही हूँ और मैं वापसी के लिए तैयार हूँ। तो अब श्रीसंत के इस रिएक्शन के बारे में आपका क्या कहना है, हमें जरूर बताएं। सारा अली खान और कार्तिक आर्यन दोनों ही काफी गुड लुकिंग स्टार्स हैं और इन दोनों की फैन फॉलोइंग भी बेशुमार हो गई है। हाल ही में हमने आपको खबर दी थी कि ये दोनों जल्द ही इम्तियाज अली की अगली फिल्म लव आजकल टू में आएंगे नजर। इस फिल्म की शूटिंग दिल्ली में शुरू हुई और शूटिंग के एक हफ्ते के अंदर ही इन दोनों का एक इंटीमेट किसिंग सीन लीक हुआ। इस वायरल क्लिप में सारा अली खान और कार्तिक आर्यन एक इंटेंस लिप लॉक में नजर आए, जिसे देखने के बाद सभी को इनकी सिजलिंग हॉट केमिस्ट्री का अंदाजा हो गया। पर अब कई दिनों तक चुप रहने के बाद आखिर कार्तिक ने इस क्लिप पर अपना रिएक्शन देते हुए कहा, I am doing Imtiaz sir's next and the producers Window Seat film will be able to elaborate about it. I am talking about that video. Was that really Sara and me? Well, इस एक स्टेटमेंट से कार्तिक ने साफ साफ हिंट किया है कि ये क्लिप उनका और सारा का है ही नहीं। तो कार्तिक की इस बात में आपको कितनी सच्चाई नजर आई, हमें बताना ना भूलें। श्रीसंत एक कंट्रोवर्शियल फिगर रह चुके हैं और एक मैच फिक्सिंग के चलते उन पर सुप्रीम कोर्ट ने लाइफ टाइम बैन भी लगाया था, लेकिन अब इसी कोर्ट ने श्री को एक क्लीन चिट दे दी है और अब उनका ये बैन हटा दिया गया है। इस बुरे दौर में श्री ने हार नहीं मानी और controversial reality show Bigg Boss twelve में पार्टिसिपेट करके सबको अपनी सच्चाई बताई। इसी शो पर उनके कई दोस्त भी बने और दुश्मन भी। और अब कोर्ट के बैन हटने पर उनके बिग बॉस ट्वेल्व हाउसमेट्स ने भी सोशल मीडिया के जरिए उन्हें बधाई दी। दीपक ठाकुर, जिन्होंने श्री के लिए घर के अंदर गाने भी डेडिकेट किए, इस बैन के हटने से काफी खुश थे और उन्होंने ट्विटर पर अपने श्री भैया को कंग्रेचुलेट करते हुए लिखा, ये बंदा वापस आएगा, दिल बोल रहा था।
और लो आ गए श्रीसंत नायर छत्तीस, ओम नमः शिवाय। आज श्री भैया के हक में फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का। दीपक के बाद अनूप जलोटा के साथ एक कंट्रोवर्शियल रिलेशन में रही जसलीन मथारू ने भी ट्वीट में लिखा, justice is finally served, Supreme Court lifted the life ban. Yo my bro Sreesanth Nair, so happy for you, congratulations Bhuvaneshwari Sreesanth. इसके अलावा शिवाशीष और रोशमी ने भी सोशल मीडिया पर अपनी एक्साइटमेंट जाहिर की है, लेकिन अब तक श्री की Bigg Boss sister Deepika Kakkar ने कोई मैसेज नहीं किया है। तो क्या अब दीपिका इतनी बड़ी खबर सुनकर भी अपने भाई को इग्नोर करती रहेंगी या फिर ये सुनकर उनकी खुशी में शामिल होंगी? आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें जरूर बताएं। जब से हमें पता चला है कि Salman Khan के DA-BANGG रीलोडेड कॉन्सर्ट का अगला डेस्टिनेशन दुबई है, हम इस मच एंटिसिपेटेड शो का बेसब्री से कर रहे हैं इंतजार। देखते ही देखते वो दिन आ ही गया जब पूरी टीम दुबई के लिए रवाना हो गई और यू ए ई के फैंस को एंटरटेन करने के लिए सभी इतने एक्साइटेड हैं कि एक के बाद एक लगातार सेल्फीज क्लिक करके इन दिनों को यादगार बना रहे हैं। इसके अलावा DA-BANGG रीलोडेड Tour Dubai के शुरू होने से पहले टीम मेंबर्स एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा भी बने, जहां Salman Khan ने अपने चुलबुले अंदाज में अपनी टाइग्रेस Katrina Kaif को छेड़ना शुरू कर दिया। अब ये देखते ही कैट खुद को रोक नहीं पाई और सलमान से कहने लगी, Salman please give me that mic back. Kat जिस क्यूट अंदाज में सलमान से माइक वापस मांग रही थी, वो देखकर तो सभी के चेहरे पर मुस्कान आ गई। और अब हम सबको दुबई में होने वाले DA-BANGG रीलोडेड Tour की एक्साइटिंग परफॉर्मेंसेस का बेसब्री से इंतजार रहेगा, है ना? जब से हमें पता चला है कि Salman Khan के DA-BANGG रीलोडेड कॉन्सर्ट का अगला डेस्टिनेशन दुबई है, हम इस मच एंटिसिपेटेड शो का बेसब्री से कर रहे हैं इंतजार। इनफैक्ट इस कॉन्सर्ट के कंफर्म होते ही सलमान के भाई सोहेल खुद शो डायरेक्टर के नाते दुबई जाकर ग्राउंड वर्क कंप्लीट करके लौटे और इसके बाद पूरी टीम एक धमाकेदार परफॉर्मेंस की तैयारी में लग गई। देखते ही देखते वो दिन आ ही गया जब पूरी टीम दुबई के लिए रवाना हो गई और कल ही हमने आपके साथ सलमान, प्रभुदेवा और sonakshi sinha का एक सेल्फी मोमेंट शेयर किया था और अब हम लाए हैं एक और यादगार सेल्फी जहां हमें सलमान अपने जीजा आयुष शर्मा के साथ नजर आ रहे हैं। सलमान का स्वैग उनकी सिग्नेचर ब्लैक शर्ट और किलर स्माइल से बखूबी नजर आ रहा है और आयुष भी कॉन्ट्रास्टिंग व्हाइट में गजब ढा रहे हैं। तो इस हैंडसम डुओ की सेल्फी को देखकर आपका क्या कहना है, हमें जरूर बताएं।
जब से हमें पता चला है कि Salman Khan के DA-BANGG रीलोडेड कॉन्सर्ट का अगला डेस्टिनेशन दुबई है, हम इस मच एंटिसिपेटेड शो का बेसब्री से कर रहे हैं इंतजार। इनफैक्ट इस कॉन्सर्ट के कंफर्म होते ही सलमान के भाई सोहेल खुद शो डायरेक्टर के नाते दुबई जाकर ग्राउंड वर्क कंप्लीट करके लौटे और इसके बाद पूरी टीम एक धमाकेदार परफॉर्मेंस की तैयारी में लग गई। देखते ही देखते वो दिन आ ही गया जब पूरी टीम दुबई के लिए रवाना हो गई और यू ए ई के फैंस को एंटरटेन करने के लिए सभी इतने एक्साइटेड हैं कि एक के बाद एक लगातार सेल्फीज क्लिक करके इन दिनों को यादगार बना रहे हैं। तो अब इन अनगिनत सेल्फीज में से एक सेल्फी है जहां सलमान अपनी टीम के साथ पोस्ट करते नजर आ रहे हैं और my my सभी के चेहरों की स्माइल तो देखने लायक है। इस पिक में सलमान के साथ प्रभुदेवा, manish paul, आयुष शर्मा, Katrina Kaif, sonakshi sinha और बाकी टीम मेंबर्स भी प्रेजेंट थे। और इस पिक को देखकर तो हमें यकीन हो ही गया कि ये टीम स्टेज पर ही नहीं बल्कि पूरे टूर के दौरान धमाका कर देगी, है ना?